हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? स्वागत है आप लोगों का मेरे ब्लॉग में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये मेरी बन रही है सुबह की चाय। तो हाँ, मैं सुबह सुबह उठ चुकी हूँ और मैंने अपनी चाय भी बना ली है। बस नमकीन के साथ मैं चाय लूँगी और उसके बाद करेंगे अपने घर के काम। अच्छा, तो अभी सब उठ चुके हैं तो मैंने सबकी चाय बना ली, वरना बच्चे नहीं उठते ना तो मैं सिर्फ अपनी और इनकी दो कप चाय बनाती हूँ सुबह के टाइम। तो अभी ये सब जगे हुए थे ना तो मैंने सबकी चाय बना ली, वरना फिर इनको मैं सीधा नाश्ता ही कराती हूँ जब बच्चे उठते हैं। तो इनका मन था चाय पीने का तो फिर मैंने सबकी बना दी। उसके बाद मैं करूँगी किचन की क्लीनिंग। तो मैं सीधा बस किचन में आई हूँ और अपना काम निपटा लूँ सुबह सुबह, क्योंकि ना किचन का काम मुझे बड़ा भारी <laughs> दिखता है। जिस दिन सफाई करनी होती है ना तो बस ये रहता है जल्दी उठूँ और फटाफट से किचन के कामों में लग जाऊँ। आज ये रैक खाली करूँगी, सारा इसमें बहुत ज़्यादा मैसी हो रहा है, सारा सामान निकाल के अच्छे से साफ़ करके और जब इसे सेट कर दूँगी। और आज ज़्यादा डीप क्लीनिंग तो नहीं करूँगी, जैसे कि ये रैक अच्छे से सर्फ से धोना, पानी से, वो सब चीज़ें तो नहीं करूँगी। और इसको ना बस कपड़े से साफ़ कर दूँगी। कई बार होता है ना जल्दबाजी होती है तो फटाफट से अपनी किचन ऐसे भी क्लीन हो जाती है। तो आज 10 मिनट में मैं अपनी किचन क्लीन करके दिखाऊंगी। तो मुझे 10 मिनट ही लगे थे, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ, क्योंकि कई बार जल्दबाजी में काम करते हैं ना तो हो जाता है काम जल्दी, और ज़्यादा डीपली नहीं करना। तो वो 10 मिनट में मेरा काम आज कंप्लीट हो चुका था, तो वही मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो मैंने क्या किया, ये रैक पूरा खाली करके और इसे ना मैं जूने से साफ़ कर रही हूँ, विम बार लगा के अच्छे से। और इसकी जो भी सारी चिपचिपाहट है ना वो मैंने इसे जूने से साफ़ कर दी अच्छे से। और पानी भी ले सकती थी मैं, धो अच्छे से धो सकती थी इसको, पर पानी आज मैंने ना सुबह भरा नहीं, बात ये है। तो इसीलिए मैंने सोचा चलो ऐसे ही सफाई कर दूँ, कोई बात नहीं, ऐसे भी हो जाती है। तो बस मैंने इसे अच्छे से जूने से साफ़ कर दिया। उसके बाद पूरा डस्टर से इसे अच्छे से क्लीन कर दूंगी और डस्टर को धो के फिर एक बार इसको अच्छे से और क्लीन कर दूंगी। तो ऐसे अच्छे से साफ़ भी हो गया था और मेरा टाइम भी बच गया, जो कि मेरा टाइम इन कामों में ना फिर ज़्यादा लग जाता अगर मैं एक एक चीज़ धो के करती हूँ तो। तो बीच बीच में मैं ऐसे भी सफाई कर देती हूँ तो मेरा टाइम भी बच जाता है और ऐसे भी क्लीनिंग हो जाती है, क्योंकि हमारे ये साफ़ तो रहते ही है, बीच बीच में हम करते ही रहते हैं। पंद्रह दिन में, दस दिन में जब भी हमें लगता है हमारी किचन गंदी हो रही है तो। अभी भी देखो आप लोगों को दिख रहा है मेरा रैक इतना ज़्यादा गंदा नहीं था, क्योंकि इस पर मेरा हाथ लगता रहता है, सफाई करती रहती हूँ मैं। तो बस मैंने डस्टर को अच्छे से धो के इस पर एक बार और लगा दिया, पूरी अच्छे से सफाई हो गई। और जो इसका कोने में मैं रखती हूँ ना, इसे भी एक बार और साफ़ कर लूँगी। रैक मैंने यहाँ से हटा दिया और मैं डस्टर धोने ही गई थी अभी, तो बस डस्टर धो के मैंने ये भी साफ़ कर दिया।
और ये जो काउंटर टॉप है इसको भी क्लीन कर दूँगी। यहाँ से क्लीन होता रहता, आप लोगों ने देखा ना यहाँ पे भी कुछ भी गंदा नहीं था, क्योंकि मैं हटा के साफ़ करती रहती हूँ। इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा अपना काम रोज़ सफाई से करते रहते हैं ना, तो हमारे लिए काम इतना ज़्यादा बढ़ता भी नहीं है, क्योंकि सफाई रहती है तो ज़्यादा गंदा नहीं होगा तो ज़्यादा काम भी नहीं करना पड़ेगा। और ये कांच के डब्बे हैं तो ये मैंने इसमें रैक में रख दिए, क्योंकि मेरे किचन में इतनी ज़्यादा जगह नहीं है ना, तो इसीलिए मैंने ये एक साइड में लगा रखे हैं, क्योंकि ये कम यूज होते हैं ना। तो अभी बच्चे स्कूल जा रहे, बच्चों के भी मैंने यहीं पे रख दिए टिफ़िन, और ये ऑफिस भी नहीं जाते, बीच बीच में कभी कभार जाते तो काम आते हैं, वरना फिर ये रखे ही रहते हैं। तो इसीलिए मैंने ऊपर का ये रैक जो था मेरा खाली था, तो इसलिए मैंने इसमें डब्बे एक साइड में लगा दिए। तो डब्बे मैंने सारे साफ़ करके रख दिए डस्टर से, और ये डस्टर मैंने फिर से सरफ से धोया। बस फटाफट से डब्बे भी क्लीन करके और लगाती जाऊंगी। ये मेरा मुश्किल से पाँच मिनट लगे होंगे, पाँच से भी कम ही लगे थे। सारे अच्छे से सफाई हो गई, डब्बे भी मेरे साफ़ थे, तो इसीलिए मैंने एक एक बार और कपड़ा लगा के इनको वापस रैक में रख दिया। रैक भी क्लीन हो गया, डब्बे भी क्लीन हो गए। और, और इसमें घी रखा है तो ये भी साफ़ करके रखना पड़ता है जब भी हम पराठे वगैरह बनाते हैं, तो इसको भी मैं डस्टर से साफ़ करके साथ के साथ रख देती हूँ, तो वो भी गंदा नहीं था। सारी छोटी छोटी जो डब्बियाँ होती है ना, जो जगह घेरती है, तो मैंने ये रैक बना रखा है, इसमें मैं एक साइड में रख देती हूँ, तो फैला हुआ भी नहीं लगता किचन में। और रैक में बहुत सारी चीज़ें आ भी जाती है एक साइड में, और हम तरीके से रखते हैं तो वो ठीक लगती है। वरना तो मेरी किचन ऐसी है कि मैं ऐसे लाइन से सामान रख दूँ ना, तो हाँ आप लोग कहोगे कि ये कैसे सामान रखा, मतलब कैसे रखा जाएगा और कैसे मैनेज करते हैं। पर हम लेडीज़ों की आदत होती है ना, अपने घर को जैसा भी हमें मतलब मिलता है घर, हम अपने तरीके से उसे सेट कर ही लेते हैं। तो ये छोटी छोटी डब्बियाँ है, ये मैंने अपनी इस बकेट सी में रख दी छोटी सी, तो ये एक साइड में सारे यहाँ पे आ जाएंगे। और बाकी जो मसाले के वो थे ना मेरे पैकेट, तो वो मैंने साइड में सबसे नीचे लगा के रख दिए। तो मैं क्या बता रही थी आप लोगों को, हाँ तो मैं बता रही थी, मैं भूल भी जाती हूँ। तो मैं बता रही थी मॉडर्न किचन जो होती है उसमें तो हम अंदर रख देते हैं सेट करके, तो इतना ज़्यादा नहीं फैलता। अगर ये कबर्ड वगैरह नहीं लगी होती ना तो किचन में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि सामान ढंग से दिखना भी चाहिए, तरीके से लगा हुआ सामने ही दिखता है ना, और उसे फैला के भी नहीं रख सकते, तो ये ध्यान रखना ही पड़ता है। तो वो भी मेरा बस अच्छे से रैक भी क्लीन हो गया। और ये जो मेरी छोटी छोटी डब्बियों का स्टैंड है रखने का, इनको भी मैं साफ़ करके अच्छे से लगा दूंगी। और मैंने इसमें पूरा अच्छे से क्लीन कर दिया, इसको भी मैंने नहीं धोया तो इसे भी रख दूंगी। और ऐसे पता पानी की बचत भी <laughs> होती है, क्योंकि पानी आज मैंने भरा नहीं है ना, तो मैंने आप लोगों को बताया, तो इसीलिए मैंने आज ऐसी सफाई कर दी। वैसे तो मुझे करना था, पर वही है कि मैं साफ़ करती रहती हूँ तो इतने गंदे भी नहीं थे, तो मेरा काम ऐसे चल गया। तो गुड्डू अब कह रहा था मम्मी मुझे नींबू पानी पीना, तो बस मैं हाथ धो के आई और इसके लिए नींबू पानी बना दूँ।
दोपहर में बच्चों को कुछ ना कुछ चाहिए होता है ना, ऐसी शरबत बना लिया, मैंगो शेक बना लिया, गर्मी में ऐसी चीज़ें चलती है। तो बस नींबू का पानी मैं बना रही हूँ, तो उसे मीठा पीना था। तो फिर मैंने क्या किया, क्योंकि मीठा बनाऊँगी तो टाइम लगेगा चीनी घोलने में, पानी में टाइम लगता है। तो वो जो अदरक लहसुन कूटने वाली थी ना मेरे पास, ओखली का जो वो था, उससे मैंने चीनी अच्छे से कूट दी तो वो बहुत जल्दी मिक्स हो गई। तो अब मैं बस नींबू निचोड़ दूँगी और फटाफट से बना के दे दूँ इनको नींबू। तो अभी मैं नींबू पानी पी के आई, मुझे भी ब्रेक मिल गया थोड़ा सा, और फिर से आ गई हूँ मैं अपना काम करने के लिए। तो मुझे सिंक एरिया भी क्लीन करना था और इसे मैं अच्छे से धोऊँगी। और जब भी मुझे लगता है ना कि ये गंदा हो गया, या तो मैं इसे धो देती हूँ, और वैसे पोछा तो मैं रोज़ लगाती हूँ, पर दो तीन दिन में इसे ना धुलाई करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ पे ना अच्छे से क्लीनिंग मुझे तभी लगती है जब मैं यहाँ से धो देती हूँ। तो मैंने पानी डाल के, सर्फ डाल के इसे अच्छे से धो दिया। इसे ना दबा दबा के झाड़ू से करना पड़ता है, जब जाके इसके कहीं निशान वगैरह हटते हैं। और वैसे मैं पोछा लगाती रहती हूँ ना, लगा तो कुछ भी नहीं है पर पीलापन सा आ जाता तो वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैं झाड़ू से साफ़ करती हूँ इसे धो के और क्लीन कर देती हूँ ना, तो उस दिन तो बड़ा चमकता <laughs> रहता है। तो इसलिए सिंक एरिया वैसे भी अच्छा नहीं लगता, और वैसे भी ओपन है ना मेरा, यहाँ से दिखता है, तो ये मुझे क्लीन रखना पड़ता है। और ये धुलाई करने में भी मुझे मुश्किल से पाँच मिनट लगे होंगे, क्योंकि टाइलें वगैरह भी साफ़ करनी थी और थोड़ा सा तो पोर्शन है मेरा किचन का नीचे का जो एरिया है उसमें भी धुलाई करनी थी, तो ये भी मैं साथ के साथ धो दूँगी। और ये मैंने सारी चीज़ें नहीं हटाई, क्योंकि यहाँ पे मैं पोछा लगाती रहती हूँ ना, तो ज़रूरत नहीं है ज़्यादा अच्छे से करने की। तो वो पूरा साफ़ था ना वो एरिया, तो मैंने सामने सामने से धो दिया, सारा अच्छे से धो दूँगी और वाइपर से सारा पानी निकाल दूँगी। ऐसे मैं साफ़ करती रहती हूँ ना, तो मेरा फ़र्श एकदम साफ़ रहता है। वीडियो में भी आप लोगों को दिख रहा है मेरे किचन का जो ये है ना फ्लोर, वो एकदम क्लीन दिखता है जो फ़र्श, क्योंकि पोछा तो रोज़ लगता ही है। और जब मैं किचन क्लीन करती हूँ ना रात के टाइम भी, और पानी वानी सा गिर जाता है तो फिर भी मैं पोछा लगा देती हूँ, तो कई बार तो इस पर पोछा ही लग जाता है। और जिस दिन भी मैं सिंक एरिया धोती हूँ ना, तो ये अपना क्लीन कर देती हूँ साथ के साथ अच्छे से धो के। तो बस सारा पानी अच्छे से निकाल लूँगी, सूख जाएगा ये यहाँ से, और वाइपर से साफ़ कर दूँगी। ज़रूरत पड़ेगी तो पोछा भी लगा दूँगी, वैसे तो गर्मी है ना, पोछा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वाइपर से साफ़ करती हूँ ना तो साथ के साथ सूख जाता है जब भी। और जब मैं किचन धोती हूँ ना तो यहाँ पे पानी आता ही आता है। मैंने यहाँ पे ना पोछा लगा के अच्छे से सफाई कर दी थी, पर जब यहाँ पे पानी के छींटे आए ना तो फिर मुझे ये धोना ही पड़ा। फिर मैंने ये एरिया भी धो दिया, सफाई कर दूँ यहाँ से भी और सारा पानी निकाल दिया, वाइपर से अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और यहाँ से भी मेरी सफाई अच्छे से हो गई। और मैंने ना सुबह ही यहाँ इस एरिए में ना पोछा लगा के अच्छे से और थोड़े से एरिए में मैंने झाड़ू से भी धोया था। तब मुझे लग रहा था कि मतलब ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर जब भी मैं करती हूँ ना तो यहाँ से धोना पड़ता ही है। तो बस ये भी क्लीन कर देंगे फटाफट से। तो चलिए जी, यहाँ से धोया है तो फ्रिज भी क्लीन कर दूँ, क्योंकि फिर फ्रिज को ही क्यों छोड़ना। जब यहाँ से पूरी सफाई कर दी तो मैंने फ्रिज को भी अच्छे से साफ़ कर दिया, क्योंकि जब ये एरिया पूरा साफ़ हुआ ना तो सारी सफाई अच्छे से ही दिखनी चाहिए। होता है ना जब हम काम करते हैं तो ये लगता है कि काम कर रहे हैं तो ढंग से ही कर दे, अच्छे से क्लीन कर दे सारी चीज़ें जो कि अच्छे से दिखाई दे। और मैंने साफ़ कर दिया था ना तो पूरा अच्छे से साफ़ हो गया था और अच्छा भी लग रहा था पूरे में साफ़ साफ़। और ये अचार मैंने बाहर ना धूप में रख दिया था तो सुबह के टाइम, और दोपहर होते होते ना वहाँ से धूप चली जाती है तो मैं इसे अंदर उठा के ले आई और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी, ऊपर नीचे करके रख दूँगी। तो अब काम मेरा पूरा कंप्लीट हो गया। और दोपहर का लंच आप लोगों को दिखा नहीं पाई मैं, तो ये बनाई थी मैंने साबूदाने की खिचड़ी आलू डाल के, और गुड़िया ने बनाई थी स्मूदी, पता नहीं क्या बोल रही थी ये, इसने बनाना और आम को फ्रीजर में रख के तब बनाई थी। तो चलिए जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छी लगे तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना आप लोग।